दोस्तों 2024 का मिस्टर ओलंपिया भले ही खत्म हो गया है, लेकिन उसके ऊपर हो रही चर्चा अभी भी चालू है। इस साल का Olympia definitely one of the most entertaining Mister Olympias में से था। लेकिन दोस्तों, ओलंपिया का आफ्टर मैथ क्या है, ये जानना और ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। क्या एथलीट्स खुश हैं अपनी प्लेसिंग से या नाराज़? नाराज़गी खुद से या नाराज़गी जजेस से? आज यही देखेंगे दोस्तों हम लोग इस वीडियो में, लेकिन वीडियो में आगे बढ़े, उससे पहले डेफिनेटली वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले इसी टाइप का कंटेंट बनाने के लिए। दोस्तों of course we had to start with Hadi Choopan. Hadi Choopan ने यहाँ पे ओलंपिया के बाद ये इंटरव्यू दिया था, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नाराज़ नज़र आए वो। इस इंटरव्यू में स्पेशली उनकी जो ट्रांसलेशन थी वो उनके कोच हानी रैम्बोट कर रहे थे। और हम लोग सुन सकते हैं डेफिनेटली हानी रैम्बोट काफ़ी चीज़ें सेंसर आउट कर रहे हैं जो कि हादी चुपन बोल रहे हैं। हादी चुपन खुश नहीं है जजिंग के पैनल से। हादी चुपन ये बोल रहे हैं कि अगर जजेस को सिर्फ़ साइज़ ही चाहिए और क्वालिटी नहीं चाहिए तो अगले साल वो सिर्फ़ और सिर्फ़ साइज़ लाएँगे, क्वालिटी नहीं लाएँगे। हादी चुपन ये भी बोल रहे हैं अपनी नाराज़गी जताते हुए कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है इस डिसीज़न से, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा उन्होंने ये डिसीज़न सुन के। उसके बाद वो कहते हैं क्या फ़ायदा इतनी मेहनत करने का, क्या फ़ायदा इतना ज़्यादा डाइट डाउन करके इतना ज़्यादा कंडीशन में आने का, जब जजेस को सिर्फ़ बिग एंड बिग चाहिए। अब दोस्तों आई थिंक हम लोग इस बात को माने ना माने, लेकिन Hadi is been a sore loser. ज़ाहिर सी बात है किसी को भी हारना नहीं पसंद है, लेकिन हार गए तो उसको इम्प्रेस करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये वो हादी नहीं थे जिसने आर्नोल्ड क्लासिक में सैमसन दाउदा को बीट किया। काफ़ी लोग मेरे बात से एग्री नहीं कर रहे हैं, मैं दो चार आपको ये पोजेस दिखा देता हूँ, तब आप लोग खुद बताइए कि हादी चुपन कहाँ बेहतर थे। दोस्तों as we can clearly see कि हादी इस शो में डाउन साइज़ आए थे, थोड़े से छोटे आए थे, बट उनकी कंडीशनिंग कंप्लीटली नेल थी इस शो में विदाउट अ डाउट। लेकिन दोस्तों एक मिस्टर ओलंपिया मिस्टर ओलंपिया तब बनता है जब वो कंप्लीट एथलीट हो, एक कंप्लीट बॉडी बिल्डर हो, एंड आर्नोल्ड क्लासिक में वो इससे ज़्यादा कंप्लीट थे, यहाँ से कई गुना ज़्यादा फुलर थे और 19-20 की कंडीशनिंग थी। बट I think हादी को इतनी कंडीशनिंग 19-20 की कंडीशनिंग सेक्रीफाइस कर देनी चाहिए हल्की फुल्की साइज़ दिखाने के लिए स्टेज पे, बिकॉज़ वो जिन एथलीट्स के अगेंस्ट जा रहे हैं वो उनसे कई गुना ज़्यादा भारी है, कई गुना ज़्यादा हैवियर है। इन सब शॉट्स में हम लोग क्लियरली देख सकते हैं कि हादी चुपन की इस ओलंपिया में साइज़ छोटी थी, but he was absolutely perfect in Arnolds. वही बात करें उसके बाद डेरिक लंसफर्ड की, तो डेरिक लंसफर्ड भी सिमिलर इंटरव्यू देते हम लोग को नज़र आए, बट हादी की तरह वो बिल्कुल भी कंप्लेन नहीं कर रहे हैं, वो खुश हैं सैमसन की जीत पर। लेकिन दोस्तों वो खुश नहीं है खुद से, वो खुश नहीं है अपने पैकेज से। वो ऊपर वाले को थैंक करते हुए ये ज़रूर बोलते हैं कि इस साल वो चूक गए, लेकिन अगले साल वो बिल्कुल भी चूकने नहीं वाले हैं। उनके भी इमोशंस यहाँ पे हम लोग को इंटरव्यू में नज़र आ रहे हैं। वो हादी की तरह एंग्री नहीं थे, लेकिन डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा इमोशनली ड्रिवन थे। दोस्तों हॉस्टाइल सप्लीमेंट्स के ओनर फुआद अब्याद, जो कि हम लोग को प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्वेश्चन पूछते हुए नज़र आए, ओलंपिक के बाद यूट्यूब पे लाइव आते हुए वो ये बताते हैं कि एक्चुअली में वहाँ इन पर्सन एथलीट्स कैसे नज़र आ रहे थे, जहाँ पे वो बताते हैं कि हादी चुपन डेफिनेटली बहुत ज़्यादा शार्प, लेकिन तीनों एथलीट्स में बहुत छोटे नज़र आ रहे थे। वो बताते हैं कि डेरिक से क्या गलती, डेरिक इस साल अपर बॉडी के हिसाब से बहुत ज़्यादा हैवियर, बहुत ज़्यादा वाइडर आए थे, लेकिन उनकी लोअर बॉडी वही लास्ट ईयर के कंपैरिजन अकॉर्डिंग टू फुआद छोटी नज़र आ रही थी स्टेज पे, जिसकी वजह से उनकी फिजिक काफ़ी हद तक निक वॉकर की तरह नज़र आ रही थी स्टेज। जहाँ पे फुआद ये बताते हैं कि ऐसा करने के बाद उनकी फिजिक में, उनकी अपर और लोअर बॉडी में बहुत ज़्यादा इंबैलेंस क्रिएट हो गया था, specially from the front. Fouad बताते हैं कि ग्लूट्स और हैम्स में शायद कोई और एथलीट डेरिक से बेहतर ना हो, बैक से भी। बट अगर कंप्लीट ओवरऑल पैकेज की बात किया जाए तो इस साल का बहुत वीक था डेरिक लंसफर्ड। उनकी फिजिक वैसी हारमोनी में नहीं नजर आ रही थी जैसी लास्ट ईयर थी, और उनकी कुछ मसल इतनी ज्यादा मैसिव हो गई है कि उनकी फिजिक में काफी बड़ा एक इम्बैलेंस क्रिएट हो गया है, जो कि मैं भी क्लियरली देख सकता हूँ डेरिक लंसफर्ड की इंटरनेट पे जो भी पिक्चर्स एंड वीडियोस है उसमें। वही दोस्तों हम लोग ये भी ध्यान दे सकते हैं कि फुआद काफी ज्यादा यहाँ पे तारीफ करते हैं सैमसन दाउदा। अब हाँ, हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि सैमसन उनके एथलीट हैं, सैमसन उनके कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर है, तो डेफिनेटली वो सैमसन की तरफ बायस्ड होंगे। लेकिन चलिए फिर भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि उन्होंने बोला क्या एक्चुअली में सैमसन के लिए। वो बताते हैं कि सैमसन एक्चुअली में अनरियल नजर आ रहे थे स्टेज। वो बताते हैं इन पर्सन बिल्कुल ही अलग था जैसा वो लाइव स्ट्रीमिंग में देख रहे थे, यहाँ तक कि वो ये भी बताते हैं जैसा ऑनलाइन पिक्चर्स और वीडियोस में दिख रहे हैं सैमसन, उससे बहुत अलग स्टेज पे। स्टेज पे जितना ज्यादा पॉप सैमसन की फिजिक कर रही थी, जितना स्टैंड आउट सैमसन की फिजिक कर रही थी, उतना किसी भी और एथलीट की फिजिक नहीं कर रही थी। उनकी कंडीशनिंग अलग ही नजर आ रही थी स्टेज पे इन पर्सन। सैमसन की क्वाड, सैमसन का मिड सेक्शन, सैमसन का पोस्टीरियर बिल्कुल ही डिफरेंट नजर आ रहा था रियल लाइफ में, जैसा पिक्चर्स जैसा वीडियो में हम लोग को देखने को मिला है। हो सकता हो दोस्तों ये सच हो। अब एक इंसान वहां लाइव बैठ के देख रहा है, उसका एक्सपीरियंस डेफिनेटली बहुत अलग होगा जैसा हमारे जैसे लोगों का होगा। हम लोग यहाँ लाइव स्ट्रीम की फुटेज देख के डायरेक्टली ये बोले दे रहे हैं कि सैमसन डिजर्विंग एथलीट नहीं थे, जो कि आई थिंक एक बहुत ही हार्श criticism है सैमसन के अगेंस्ट। फुआद ये भी बताते हैं कि अनाउंसमेंट के टाइम पूरा एरिना सिर्फ सैमसन के नाम चिल्ला रहा था। सैमसन ये भी बताते हैं कि रीजन सैमसन का पीपल्स चैम्प मिलने का यही था कि सैमसन उस लाइनअप पे बहुत ज्यादा स्टैंड आउट कर रहे थे। अब दोस्तों ये सारे कमेंट्स, ये सारे ओपिनियंस के बाद मैं फैसला करने की जिम्मेदारी आप लोग पे देता हूँ। क्या आप लोग कन्विंस्ड हैं कि सैमसन इस साल के चैंपियन है, या अभी भी आप लोग ये मानते हैं कि हादी चूपन को ही जीतना चाहिए था ये टाइटल? और कोई अगर डायरेक्ट फैन है तो वो भी कमेंट करते जरूर। और हाँ दोस्तों, इस चैनल पे आप लोग को जल्द ही दो वीडियो जरूर देखने को मिलेंगी, biggest disappointments of Mister Olympia 2024 and biggest surprises of Mister Olympia 2024। और उसके लिए सजेशन देने के लिए आप लोग कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि आप लोग के हिसाब से इस साल की ओलंपिया में कौन सबसे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट था और कौन सबसे बड़ा सरप्राइज। दोस्तों ओलंपिया के बाद हम लोग को ओलंपिया चैंपियंस की सेमिनार होते हुए भी दिखी, जहां पर हर एक डिवीजन का ओलंपियन बैठा हुआ था और उनसे बॉब एक एक करके सवाल पूछ रहे थे, जहां पे काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग चीजें हम लोग को सुनने को मिली, जिसमें हम क्लासिक और ओपन की बात बाद में करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मेंस फिजिक। दोस्तों यहाँ पे बॉब रायन से ये बोलते हैं कि रायन टेरी के फर्स्ट आने का और अली के सेकंड आने का बहुत बड़ा रीजन लेग की डेवलपमेंट है। बॉब ये बोलते हैं कि अली उतने ज्यादा बैलेंस नहीं थे अपनी अपर और लोअर बॉडी में, जिसको क्लोज आउट करते हुए वो ये बोलते हैं Ryan Terry won because of legs. अब दोस्तों हम लोग ने सोचा था कभी कि कोई मेंस फिजिक के एथलीट लेग्स की वजह से जीतेगा, लेकिन दोस्तों it is the time we live in now. अब इस डिवीजन में चेंज, इस डिवीजन में इवोल्यूशन बहुत ज्यादा हम लोग को देखने को मिल रहा है ईयर बाय ईयर, जिसमें एथलीट्स के बैलेंस को दिमाग में रखना भी एक बहुत जरूरी चीज हो चुकी है जजेस के लिए और एथलीट्स के लिए भी। तो मतलब जैसा हम लोग सोच रहे थे कि अली बैक से हारे हैं, वो एग्जैक्टली राइट तो नहीं है, मैं गलत नहीं बोलूंगा बिकॉज बैक डेफिनेटली अली की वीक थी, लेकिन अली लेग से भी हारे हैं, जो कि अगेन फेयर है, बिल्कुल फेयर है, बिकॉज अली के लेग्स काफी ज्यादा डाउन साइज नजर आ रहे थे, specially compare to Ryan Terry. अब दोस्तों इस पैनल में हम लोग को ज्यादा कुछ सैमसन की तरफ से राज तो सुनने को नहीं मिले, काफी अच्छी अच्छी बातें उन्होंने जरूर बोली, लेकिन एक चीज ऐसी जरूर उन्होंने बोली है जो कि काफी ज्यादा एक्साइटिंग बना रही है इस बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री के फ्यूचर को, जहां पे वो बताते हैं कि वो कॉम्पीटिंग चैंपियन बनने वाले हैं, डिफेंडिंग चैंपियन बनने वाले हैं, वो घर बैठने वाले चैंपियन बिल्कुल भी नहीं बनने वाले हैं, वो कॉम्पीट करने वाले चैंपियन बनने वाले हैं। जिसके बाद वो अपने प्लान्स का खुलासा करते हैं कि वो आर्नोल्ड क्लासिक ओहायो में कॉम्पीट करेंगे next year which is very exciting दोस्तों। Imagine Mister Olympia competing in Arnold Classic मुझे नहीं याद है कि कितने साल पहले हुआ था कि एक रेनिंग मिस्टर ओलंपिया कॉम्पीट करने उतरे आर्नोल्ड क्लासिक और क्या हो अगर वहाँ पे वो हार जाए? दोस्तों, क्या हो अगर हादी चूपन भी अनाउंस करे कि यहाँ पे वो कॉम्पीट करने वाले हैं और लास्ट ईयर की तरह हादी चूपन अपनी फिजिक रिपीट करते हैं। इस वजह से सैमसन को अब बहुत ज़्यादा माइंडफुल होना पड़ेगा अपनी अपीयरेंसेस को लेके। इसलिए नहीं माइंडफुल होना पड़ेगा कि उनको कुछ खतरा है, इसलिए माइंडफुल होना पड़ेगा कि अब वो सबकी नज़र में है, अब वो मिस्टर ओलंपिया चैंपियन है तो वो चूक नहीं सकते, वो गलती नहीं कर सकते। मोमेंटम भी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है बॉडी बिल्डिंग में। वेल, अब थोड़ी छोटी हो गई है वो चीज़, पहले ज़्यादा बड़ी चीज़ होती थी, पहले जो एथलीट जीत रहा होता था वो जीत रहा होता था, अब लेकिन जो बेस्ट है वो बेस्ट है ऑन दैट डे. तो आई थिंक हर उस दिन जिस दिन कॉम्पीट करने का डिसाइड कर रहे हैं सैमसन दौदा, उनको प्रूव करना पड़ेगा कि वो बेस्ट एथलीट हैं इन द वर्ल्ड. उनको अपने इस ओलंपिया के वर्जन को हर एक अपनी अगली अपीयरेंसेस में बीट करना पड़ेगा। आई I mean mean, हर अगली अपीयरेंस में बीट नहीं करे तब भी चलेगा, लेकिन बड़े शोज में तो कम्पीट करते हुए करना ही पड़ेगा उनको, जैसे आर्नोल्ड क्लासिक, क्योंकि हमें मालूम है अभी हमारे सामने भले ही लिस्ट ना हो कि कौन एथलीट और कॉम्पीट करेंगे वहाँ, लेकिन हम लोग सैमसन के अगेंस्ट काफी बड़े नामों को खड़ा होता हुआ देख सकते हैं। वहीं आखिरी में तीन चीजें इस पैनल में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग क्रिस बमस्टेड ने बोली है, जहाँ पे सबसे पहला तो ये उनसे सवाल था कि किस एथलीट को वो फ्यूचर देख रहे हैं क्लासिक फिजिक का, उनके हिसाब से कौन नेक्स्ट ईयर उनकी जगह ले सकता है, उनका वेकेंट टाइटल अपने नाम कर सकता है। जहाँ भी उनका आंसर यही था जो काफी ज्यादा हम लोग भी यही सोच रहे हैं कि अब गेट वाइड ओपन है, कोई भी एथलीट आके क्रिस बमस्टेड की जगह ले सकता। लेकिन दोस्तों मैं ये भी बोलना चाहूँगा कि अब शायद क्लासिक फिजिक में भी वो डोमिनेंस हम लोग को ना दिखे जैसी ओपन में हम लोग को डोमिनेंस नहीं दिख रही है। अब क्लासिक फिजिक में भी हो सकता हो हम लोग को बहुत टाइम तक एक सॉलिड चैंपियन, एक डोमिनेंट चैंपियन देखने को ना मिले। हो सकता हो क्लासिक फिजिक का भी टाइटल अब काफी लोगों के हाथ में जाए अंटिल एक डोमिनेंट चैंपियन हम लोग को सामने ना मिल जाए। सेकंड काफी इंटरेस्टिंग चीज वो बोलते हैं कि वो लास्ट ईयर ही रिटायर होने वाले थे, मतलब उन्होंने पूरा डिसीजन ले लिया था कि वो रिटायर हो जाएंगे, बिकॉज पिछली दो प्रेप से उनकी इंजरीज उनको काफी ज्यादा तंग करी थी, मेंटली फिजिकली हर तरीके से उनको स्ट्रेस आउट कर रही थी। जहाँ पे लास्ट ईयर के ओलंपिया खत्म होने के बाद तीन चार महीने तक वो प्रॉपरली ट्रेन नहीं कर रहे थे। उसके बाद उन्होंने डिसीजन लिया कि नहीं एक साल और खेलते हैं, जहाँ पे वो बताते हैं ये प्रेप उनकी लाइफ की सबसे स्मूथेस्ट, सबसे बेस्ट, सबसे हैप्पीएस्ट प्रेप रही, mainly because of his daughter, of his family. जहाँ पे कितने भी स्ट्रेस के बाद जब वो घर आते थे अपनी डॉटर का खिलखिलाता हुआ चेहरा देखते थे, वो अपने आप ही खुश हो जाते। और आखिरी चीज जो क्रिस बमस्टेड ने काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बोली वो ये बोली कि वो अपनी जेब से अगले साल क्लासिक फिजिक एथलीट्स को प्राइज मनी देने वाले हैं। अब कितना देंगे या क्या प्राइज मनी होगा ये तो हम लोग को नेक्स्ट ईयर ही पता चलेगा, या हो सकता हो बीच में अनाउंसमेंट हो। जहाँ पे आखिरी में वो ये बोलते हैं कि वो जा जरूर रहे हैं लेकिन हमेशा के लिए नहीं। हम्म, इसी तरीके से उन्होंने इसी एग्जैक्ट सेंस में उन्होंने अपने वर्ड्स पुट किए थे कि वो जा जरूर रहे हैं लेकिन हमेशा के लिए नहीं। आई डोंट नो एग्जैक्टली उन्होंने क्या कहा था, बट सिमिलर मीनिंग यही थी उसकी। क्या इसका मतलब ये तो नहीं है कि कुछ सालों बाद हम लोग को क्रिस बमस्टेड वापस से कॉम्पीट करते हुए देखें? दोस्तों अभी उम्र ही क्या है Chris Bumstead, is just 29 years old. Just imagine कि अगर अगले सात साल या अगले पांच साल छह साल क्रिस बमस्टेड अपनी फिजिक में और मास ऐड करके ओपन कैटेगरी में कॉम्पीट करने आ गए, वो माइंड्स विल बी ब्लोन. और वो ओलंपिया शायद मोस्ट व्यूड ओलंपिया होने वाला है, मोस्ट सरप्राइजिंग ओलंपिया होने वाला है। लेकिन मुझे नहीं लगता CBUM इस टाइप के इंसान है कि वो ऐसा कुछ करेंगे। खैर, ये तो फ्यूचर ही बताएगा आगे क्या होता है। इसी के साथ दोस्तों आज की इस वीडियो को हम लोग खत्म करते हैं। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए CalveZilla Hindi चैनल को, बेल आइकन दबा दीजिए। चलिए आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।